नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको मालूम है कि हमने ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज चलाई है जिसमें वेरी बेसिक से लेके और एडवांस तक astrology पढ़ेंगे। अगर आप उस सीरीज को पढ़ लेते हैं पूरा तो मुझे पूरा यकीन है कि आप एक अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे। उस सीरीज की कम से कम मेरे ख्याल से 55 या 56, 56 वीडियो हो चुकी हैं, तो आपने ना देखी हो तो स्टार्टिंग से देखें। आज मैं भाव चिंता के बारे में ही आपको बता रहा था, कुंडली देखने के लिए कुछ अद्भुत सूत्र के बारे में ही मैं आपको बता रहा था कि कैसे वो सूत्र हमारे इस्तेमाल में होते हैं और कैसे हम परीक्षण करते हैं। उन्हीं सूत्रों पे हम लोग आगे चलते हैं आज, और आपको परीक्षण करके वो सूत्रों का मैं दिखाता हूँ, थोड़ा आपको आइडिया हो जाएगा। पहले मैंने आपको कुछ सूत्र बताए थे, वो सूत्र आपने लिख लिए होंगे या आपने नोट कर लिए होंगे, बड़ी अच्छी बात है। नहीं नोट किए तो उस पुरानी वीडियो को देख लीजिए, उसके अंदर भी वो सूत्र बताए हैं। लास्ट की दो वीडियो में मैं स्पेशल सूत्र बता रहा हूं आपको जो कुंडली के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला सूत्र ये है, वो कहता है चाहे कोई ग्रह अपनी उच्च राशि में हो, पूर्ण बलशाली हो। ग्रह कोई उच्च राशि में अपनी बैठा हुआ है और पूर्ण बलशाली है, और वो षडबल में भी पूरा उसकी स्ट्रेंथ दिखाई दे रही है। षडबल आप जानते हैं, षडबल दिखाते हैं ग्रहों के छह प्रकार के बलों से मिलकर षडबल बनता है। तो ग्रहों का बल सॉफ्टवेयर में अगर आप देखेंगे तो वहां दिखाई पड़ेगा आपको साथ में। तो अगर वो षडबल के अंदर भी बहुत ज्यादा है उसकी स्ट्रेंथ, मतलब एक से बहुत ज्यादा है, 1.5 है, 1.6 है, 1.7 है, लेकिन उच्च राशि में है और षडबल में भी पूर्ण रूप से स्ट्रेंथ फुल है वो वाला। बट अगर वो भाव संधि में है, भाव संधि मीन्स कि वो 29 डिग्री से ऊपर का है या 1 डिग्री से नीचे का है, तो उस केस में वो फल देने में असमर्थ हो जाता है। उस दिन उस केस में उसके फल नहीं मिल पाते। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। कई बार आप देखेंगे कि भाई ये ग्रह तो बहुत अच्छा है हमारी कुंडली के लिए, योगकारी ग्रह भी है और षडबल में भी बहुत अच्छा है और वैसे भी अच्छा है, लेकिन आपने उसकी डिग्री पे ध्यान नहीं दिया। तो आप उसकी डिग्री पे भी एक बार ध्यान दे लीजिए कि कहीं उसकी डिग्री 29 डिग्री से ऊपर या 1 डिग्री से कम तो नहीं। सूर्य चंद्रमा जो ग्रह हैं, इनसे हम डिफरेंट चीजों को देखते हैं, ये आपको मालूम ही है। सूर्य से हम देखते हैं आत्मा को, पिता को, कैसा आपका प्रभाव वर्ल्ड में रहेगा, कैसा प्रभाव आपका सोसाइटी पर रहेगा, कैसा आपका हेल्थ रहेगा, वो सब चीजें हम सूर्य से देखते हैं, कैसी आपके पास धन रहेगा। चंद्रमा से हम लोग देखते हैं कि आपका मन कैसा है, आपका इमोशनल क्वोशंट कैसा है, आपकी बुद्धि कैसी है, आपके ऊपर राजा की कृपा है या नहीं है, आपके ऊपर माता की कृपा है या नहीं है, आपकी संपत्ति कैसी है, ये सबका विचार हम चंद्रमा से करते हैं। मंगल से विचार करते हैं हम पराक्रम का, ऊर्जा का, एनर्जी का, कि आप कितने एनर्जेटिक रहेंगे, कितने पराक्रमी रहेंगे, कितनी ताकत आपके अंदर होगी, कितनी हिम्मत आपके अंदर होगी। रोग का भी विचार मंगल से करते हैं, गुण का विचार मंगल से करते हैं, छोटे भाई बहनों का विचार मंगल से करते हैं कि उनका सहयोग आपको कैसा मिलेगा। शत्रु यात्री का भी विचार मंगल से ही किया जाता है। बुध का विचार बहुत अच्छा है। विद्या के बारे में जो भी विचार करना है वो बुध से कीजिए। बंधु का विचार बुध से कीजिए। विवेक, मामा, मित्र, वाणी और कार्यक्षमता। कार्यक्षमता का यहाँ देने का एक अर्थ है, क्योंकि कार्यक्षमता इसलिए दिया हुआ है कि बुध जो है वो स्नायुमंडल का स्वामी है, नर्वस सिस्टम का स्वामी होता है। तो स्नायुमंडल अगर पुष्ट होगा आदमी का, मजबूत होगा, तो मनुष्य ऐसा कर्मशील होगा। इसलिए बुध को कार्यक्षमता का कारक भी कहा गया है कि कार्यक्षमता कैसी होगी उसकी, वो डिपेंड करेगा कि बुध की स्ट्रेंथ के ऊपर कि बुध उसका कैसा है, स्ट्रांग है या कमजोर है। धन का, ज्ञान का, इन सब का कारक गुरु होता है। शरीर का, पुत्र का, संतान, संतान का कारक गुरु होता है, ये हम जानते ही हैं। गुरु हमारी जो कुंडली होती है, कालपुरुषी कुंडली, उसमें दूसरे भाव का, उसमें पांचवें भाव का, उसमें नवे भाव का, उसमें ग्यारहवें भाव का स्वामी होता है। तो इसलिए उसका बहुत इंपॉर्टेंस है गुरु की, कि गुरु उसमें मैक्सिमम भावों का स्वामी होता है। तो गुरु जो है वो धन भी देता है, गुरु जो है शरीर भी देता है, गुरु हेल्थ भी देता है, गुरु संतान भी देता है, गुरु ज्ञान भी देता है, गुरु विजडम भी देता है, वो सब चीजें गुरु देता है। तो गुरु का मजबूत होना कुंडली में आपकी बहुत जरूरी है। अगर गुरु मजबूत है तो ये सारे कारकत्व आपको आसानी से मिलेंगे, और गुरु अगर आपका कुंडली में कमजोर है तो इन कारकत्वों की हानि होती है, आपको संतान परेशानी से होगी, धन आपका अटक जाएगा, धन की हानि आपको हो सकती है। तो ये सब चीजें आपको गुरु के उसमें देखनी है। पत्नी है, सवारी है, लग्जरी व्हीकल्स जितने हैं, या बड़े बड़े बेंगलोज हैं, या आभूषण हैं, ये कोई भी स्त्री है या कोई प्रेम संबंध आपका है, अफेयर है, वो सबका कारक शुक्र होता है। जितनी भी कामनाएं होती हैं इंसान की, उन सबका कारक शुक्र होता है। तो वो सब शुक्र से देखना चाहिए। अगर शुक्र इंसान, शुक्र इंसान का कमजोर है तो कामनाएं तो उसमें होंगी, लेकिन वो कामनाएं पूरी नहीं हो पाएंगी, जिसकी वजह से वो स्ट्रेस में रहेगा, डिप्रेशन में रहेगा। तो ये भी देखना बहुत जरूरी है। शनि आयु का कारक है, जीवन का कारक है, जीविका का कारक है, मृत्यु का कारक भी शनि को माना जाता है, दुख का कारक भी शनि को माना जाता है, रोग का कारक भी शनि को माना जाता है, और नौकरी का कारक भी शनि को माना जाता है। अगर आपको नौकरी देखनी हो तो शनि को आप देख सकते हैं, वो कारक के रूप में काम करता है। राहु से बाबा का और केतु से नाना का विचार किया जाता है। फिर वो कहते हैं पाप ग्रह यदि लगन से छठे, आठवें या बारहवें भाव में हैं तो उन भावों के फल को बढ़ाते हैं। इसका कहने का मतलब क्या है? इसका मतलब कहने का यह है कि जो भी ग्रह छठे, आठवें, बारहवें भाव में जाएगा वो जिस भी भाव का स्वामी होगा उस भाव की हानि होगी या उस ग्रह के कारकत्वों की भी हानि होगी, क्योंकि वो छठे, आठवें और बारहवें भाव में चला गया। तो उसी के बारे में इन्होंने कहा है कि पाप ग्रह यदि लगन से छठे, आठवें या बारहवें भाव में बैठ जाए तो एक तो पाप ग्रह हो गया नंबर वन, दूसरा वो छठे, आठवें, बारहवें भाव में बैठ गया तो उसमें हानि और ज्यादा होगी, वो और ज्यादा नाश करेगा उस भाव का, उससे कारकत्वों का नुकसान और ज्यादा होगा और वो अच्छा कुंडली के लिए नहीं होगा। लेकिन अगर कोई शुभ ग्रह छठे, आठवें, बारहवें भाव में गया तो हानि तो उसकी भी होगी, उसके भी जो कारकत्व है उनका भी हानि होगी, वो भी दूषित हो जाएगा, लेकिन वो उतनी हानि नहीं करेगा जितना हानि करेगा एक पाप ग्रह छठे, आठवें और बारहवें भाव में बैठकर। इसमें बहुत इंपॉर्टेंट सूत्र दिया हुआ है, ये तो आप लोग समझते हैं कि जिस भी भाव का विचार करना हो उसको लगन मानकर एक नई कुंडली बना लीजिए। जैसे आपको पुत्र की स्त्री का विचार करना है, अपनी जो पुत्र है उसकी स्त्री का विचार करना है, तो पंचम स्थान को लगन बना लो, क्योंकि पंचम स्थान से पुत्र का विचार किया जाता है, उससे सप्तम स्थान से पुत्र वधु का विचार किया जाता है। अब आपको पिता का विचार करना है, सपोज कीजिए पिता की कुंडली को देखना है, तो सूर्य जो पिता के स्थान है नवा, नवे स्थान को आप लगन बना दो। नवे स्थान को लगन बना लोगे तो उससे दूसरा भाव फिर पिता का धन हो जाएगा, उससे तीसरा भाव पिता का पराक्रम हो जाएगा, उससे चौथा भाव पिता का सुख हो जाएगा, पांचवा भाव पिता की संतानें हो जाएंगी, यानी आप स्वयं हो जाएंगे। आपको माता की कुंडली बनानी है तो चौथे भाव को लगन बना लो। इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ये मैं आपको यहीं बता देता हूं, शायद मैंने आगे कहीं लिखी हूं। ये दो तीन तरीके होते हैं। पिता की कुंडली देखनी अगर आपने है तो या तो आप पिता के भाव को यानी नवे भाव को लगन बना लो, या सूर्य को लगन बना लो जहां सूर्य बैठा हुआ है, या सूर्य से नवम को लगन बना लो। आई रिपीट, पिता की कुंडली अगर आपने देखनी है तो या तो पिता के भाव को लगन बना लो, या सूर्य को लगन बना लो, या सूर्य से नवम भाव को लगन बना के आप कुंडली देख सकते हैं। इसी प्रकार माता की कुंडली देखनी है तो या तो माता के भाव जो होता है चौथा उसको लगन बना लो, या चंद्रमा को लगन बना लो, या चंद्रमा से चतुर्थ को लगन बना लो, और फिर उसके बाद दूसरा भाव धन भाव, तीसरा भाव पराक्रम भाव, चौथा भाव सुख भाव, इस तरह से आपने देखना है। भाई की कुंडली जब आपने देखनी है तो मंगल को लगन बना लो, या तीसरे भाव को लगन बना लो, या मंगल से तीसरे को लगन बना लो, तीसरे भाव को लगन बना लो, तो आप भाई की कुंडली का विचार कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप कुंडलियों का विचार कर सकते हैं। ये नए अलग अलग तरीके हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं और जिनको आपको विचार करना चाहिए। जो अच्छा रिजल्ट मिलता है, जो एक्सपीरियंस के द्वारा, हालाँकि शास्त्रों में इन तीनों का वर्णन है, लेकिन फिर भी जो अच्छा रिजल्ट मिलता है वो कारक से लगन बनाना वो ज्यादा उचित मिलता है। यानी अगर आप पिता की कुंडली देखना चाहते हैं तो सूर्य से नवम को लगन बनाइए, माता की कुंडली देखना चाहते हैं तो चंद्रमा से चतुर्थ भाव को लगन बनाइए, भाई कुंडली देखना चाहते हैं तो मंगल से तीसरे भाव को लगन बनाइए, तो आपको ज्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा और आप ज्यादा अच्छे तरीके से प्रेडिक्ट कर पाए। नीचे वाला पॉइंट वही है कि यदि आपने सूर्य को लगन बनाया तो द्वितीय भाव धन का विचार हो जाएगा, तीसरा भाव पराक्रम का हो जाएगा, चौथा भाव सुख का हो जाएगा। तो ये वही है, लेकिन मैंने जो आपको बताया कि कारक से नवम या कारक से चतुर्थ या कारक से तृतीय, इसको अगर लगन आप बनाएँगे तो आपको हंड्रेड परसेंट बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अच्छा, इसमें एक चीज और है, आपको पिता माता भाई पुत्र स्त्री आदि का विचार करना हो तो भाव भावेश कारक तीनों का विचार करना चाहिए। अगर तीनों बलवान होंगे, यानी पिता वाला भाव बलवान हो, भावेश बलवान हो और कारक सूर्य बलवान हो, तीनों बलवान होंगे तो उस केस में आपको उस भाव से संबंधित सुख मिलेगा। तो भाव भावेश और कारक ये बहुत इंपॉर्टेंट है। भाव से भी ज्यादा भावेश और भावेश से ज्यादा कारक, इनकी वैल्यू बहुत ज्यादा होती है। तो किसी भी कुंडली का देखने के लिए पहले आपको भाव बल देखना होता है। भाव बल अगर आप देखेंगे तो भाव बल में आता है कि आपका भाव कैसा है, उसमें शुभ ग्रह बैठे नहीं बैठे, अशुभ ग्रह बैठे हैं या शुभ ग्रहों की दृष्टि है या पाप कतरी में तो नहीं है। फिर आप भावेश देखेंगे कि भावेश कहाँ गया है, केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में है या कैसे भाव में बैठा हुआ है। फिर आप कारक देखेंगे, कारक कहाँ पोस्टेड है, वो भी केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में है या छह आठ बारह में है या अशुभ ग्रहों से ग्रस्त है या पाप का त्रियोग में है। तो इस तरीके से आपको चेक करना पड़ेगा। जब आप देखेंगे भाव बल कुंडली में आपके अच्छे हैं तो फल भी आपको बहुत बढ़िया मिलेगा, उसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। उसमें ये कहा गया है कि some people are of the opinion that sun in the ninth house, moon in the fourth house, Mars in the fifth house, Jupiter in the fifth house, Mars in the third house, Jupiter in the fifth house, Venus in the seventh house. मतलब कहने का उनका ये है कि जो भी भाव के स्थिर कारक हैं, देखिए एक श्लोक है, कहते हैं कारको भाव नाशाय, यानी भाव का कारक भाव का नुकसान करता है। लेकिन ऐसा नहीं है। भावार्थ रत्नाकर में लिखा है कि अगर भाव का कारक स्थिर कारक, क्योंकि भाव के स्थिर कारक आप जानते हैं, पहले भाव का स्थिर कारक सूर्य है, दूसरे भाव का स्थिर कारक गुरु है, तीसरे भाव का स्थिर कारक मंगल है, चौथे भाव का स्थिर कारक आप जानते ही हैं चंद्रमा है, बुध है। तो आप स्थिर कारक जानते हैं। तो अगर स्थिर कारक आपका नीचे भाव में जाता है, छह आठ बारह भाव में जाता है या दो आठ बारह भाव में जाता है, या स्थिर कारक आपका कारक जिस भाव का कारक है उसी में बैठ जाता है। सपोज कीजिए कि स्थिर कारक चंद्रमा है और चंद्रमा चौथे भाव में ही बैठ जाता है, स्थिर कारक गुरु है पांचवें भाव का और गुरु पांचवें भाव में बैठ जाता है, तो भावार्थ रत्नाकर में कहा है कि फलों में थोड़ी कमी आती है, यानी किसी भी भाव का स्थिर कारक अगर भाव में बैठ जाए तो फलों में थोड़ी सी कमी आती है, लेकिन ऐसा नहीं कि फलों में नुकसान होता है या हानि बतानी चाहिए, वो नहीं करना। यदि भावेश और कारक दोनों साथ बैठ जाए, यदि भाव का स्वामी और भाव का कारक, जैसे पहले भाव का स्वामी कोई बनता है कि मेष लगनी कुंडली है तो पहले भाव का स्वामी बनता है मंगल और पहले भाव का कारक बनता है सूर्य, तो यदि मंगल और सूर्य दोनों कुंडली में साथ बैठ गए तो कोई तो देखेगा कहेगा साहब दो पाप ग्रह साथ बैठे हैं, पर ऐसा नहीं है। मंगल सूर्य अगर साथ बैठ गए तो उस भाव की वृद्धि हो, क्योंकि एक भावेश है तो एक कारक है, तो भावेश और कारक दोनों साथ में हो तो भाव की वृद्धि होती है। यदि भावेश और कारक में दोनों में छह आठ का एक्सेस बन जाए, यानी भावेश से कारक आठ नंबर पे हो या भावेश से कारक छह नंबर पे हो, या कारक से भावेश छह नंबर पे हो, कारक से भावेश आठ नंबर पे हो, दोनों के अंदर छह आठ का एक्सेस बने तो भाव की हानि होती है, तो उस भाव की हानि होती है। ये आपको ध्यान रखना बहुत जरूरी है। तो ये थे कुछ नियम जो मैंने आपको बताए। इससे आगे के नियम मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। आशा करता हूं आपको पसंद आए होंगे। पसंद आए तो कृपया लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। इसके अलावा हम लोग क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं एडवांस astrology की, जो लोग इच्छुक हैं वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा। नमस्कार।